भारत और दुनिया का इतिहास गौरवपूर्ण रहा है। कुछ तारीखें इन्हें महत्वपूर्ण बना देती हैं। चलिए जानते हैं 18 फ़रवरी की प्रमुख घटनाएँ कौन सी हैं। 18 फ़रवरी 1486 Chaitanya Mahaprabhu भक्ति काल के प्रमुख संतों में से एक थे। उन्होंने वैष्णवों के गौड़ीय संप्रदाय की आधारशिला रखी। उनका जन्म आज ही के दिन हुआ था। 1614 Jahangir ने सन 1614 को मेवाड़ पर कब्जा कर लिया। सोलह पुर्तगालियों ने मुंबई के सात द्वीपों को इंग्लैंड को सौंप दिए। इंग्लैंड के चार्ल्स द्वितीय और पुर्तगाल के राजा जॉन चतुर्थ की बेटी कैथरीन ऑफ ब्रेगेंजा के विवाह के दहेज के हिस्से के रूप में ब्रिटिश साम्राज्य के कब्जे में इन द्वीपों को रखा गया। 1836 रामकृष्ण परमहंस भारत के एक महान संत और विचारक थे। उन्होंने सभी धर्मों की एकता पर बल दिया। उनका जन्म इसी दिन हुआ था। 1899 जय नारायण व्यास भारत के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी, राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एक प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ। उनका जन्म इसी दिन हुआ था। 1905 श्यामजी कृष्ण वर्मा ने India Home Rule Society की स्थापना लंदन में की, जिसने ब्रिटिश भारत में स्वशासन को बढ़ावा देने की मांग रखी थी। 1908 Abdul Rashid Khan एक प्रसिद्ध Hindustani wallier घराने के शास्त्रीय गायक थे। 1911 भारत में पहली कमर्शियल उड़ान Allahabad से नैनी तक भरी गई। ये उड़ान मात्र 9.7 किलोमीटर की दूरी तक थी। 1926 भारतीय सिनेमा की प्रसिद्ध अभिनेत्रियों में से एक नलिनी जयवंत का जन्म आज के दिन हुआ। 1927 खयाम के नाम से मशहूर मोहम्मद जहूर खयाम हाशमी एक भारतीय संगीत निदेशक और बैकग्राउंड स्कोर संगीतकार थे, जिनका करियर चार दशकों तक फैला रहा। वो इसी दिन पैदा हुए। 1930 जनवरी में ली गई तस्वीरों का अध्ययन करते हुए क्लाइड टॉम्बो प्लूटो की खोज करते हैं। 1931 Swaraj Paul एक भारतीय मूल के ब्रिटिश व्यवसायी और परोपकारी व्यक्ति थे। वो इसी दिन पैदा हुए। 1933 भारतीय हिंदी फ़िल्मों की प्रसिद्ध अभिनेत्रियों में से एक निम्मी का जन्म आज ही के दिन हुआ। 1950 Anand Patwardhan, भारतीय वृत्तचित्र फ़िल्म निर्माता अपनी सामाजिक, राजनीतिक, मानवाधिकार उन्मुख फ़िल्मों के लिए जाने जाते हैं। वो इसी दिन पैदा हुए। उन्नीस सौ बासठ विपिन शर्मा, भारतीय फ़िल्म अभिनेता जो हिंदी सिनेमा में अपने काम के लिए जाने जाते हैं, वो इसी दिन पैदा हुए। उन्नीस सौ छियासठ साजिद नाडियाडवाला, भारतीय फ़िल्म निर्माता, निदेशक, नाडियाडवाला ग्रैंडसन एंटरटेनमेंट के मालिक हैं, वो इसी दिन पैदा हुए। 1971 भारत ने अरबी उपग्रह स्टेशन के माध्यम से ब्रिटेन के साथ पहली उपग्रह कनेक्टिविटी स्थापित की। 1977 स्पेस शटल एंटरप्राइज परीक्षण वाहन को बोइंग सात सौ सत्तासी के शीर्ष पर अपनी पहली उड़ान पर ले गया। उन्नीस अमेरिका ने भारत को सोलह करोड़ रुपए का चेक दिया था, जो दुनिया की उस समय की सबसे बड़ी रकम मानी गई थी। और इसी दिन सहारा रेगिस्तान में पहली बार हिमपात हुआ और अब तक ये पांचवी बार हुआ है। 1999 बांग्लादेश और भारत के बीच बस सेवा पर समझौता हुआ। 2003 दक्षिण कोरिया के डेगू में एक आगजनी करने वाले ने एक मेट्रो ट्रेन में आग लगा दी, जिसमें एक लोग मारे गए। 2004 Iran के निशापुर के पास लगभग 200 बचाव कर्मियों सहित दो लोगों की मौत हो गई, जब गंधक, पेट्रोल और उर्वरक ले जा रही एक मालगाड़ी में आग लग गई और विस्फोट हो गया। 2006 भारत में फ्लू का पहला मामला महाराष्ट्र के एक पोल्ट्री फॉर्म में दर्ज किया गया था। 2007 समझौता एक्सप्रेस बम विस्फोट भारत के नई दिल्ली से 80 किलोमीटर उत्तर में शहर पानीपत के निकट दीवाना में आधी रात के आसपास हुआ था। 2008 भारतीय रिजर्व बैंक ने स्विस बैंक को देश में कारोबार करने की अनुमति दी। 2013 बेल्जियम के ब्रसेल्स हवाई अड्डे पर एक छापे के दौरान सशस्त्र लुटेरों ने 50 मिलियन डॉलर मूल्य के हीरे की चोरी की। 2014 आंध्र प्रदेश का विभाजन कर तेलंगाना के रूप में देश के उनतीसवें राज्य की स्थापना का प्रस्ताव लोकसभा में पारित किया गया। 18 फरवरी को राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस उन्नीस सौ इक्यावन में राणा वंश के तख्ता पलट का जश्न नेपाल हर साल मनाता है।